केबी की जन्म पत्री से रिलेट करते हुए इसको आप बहुत ही अच्छे से करोगे। पेशेंसली, कोई दौड़ भाग नहीं है, कहीं नहीं पहुंचना। जहां हो वहीं से वट वृक्ष होने की संभावना है, ये पक्का है। क्योंकि जो तुम्हारे भीतर है ना, जो ये लिखा हुआ है ना, ये तुम्हारे भीतर है। मैंने कई जगह कहा है कि ये अपरिवर्तनीय है, ये कभी बदलता नहीं है। अगर ये झोल मोल होता ना तो इतने दिन टिकता नहीं। लोगों को टेम्परेरी चीजें अच्छी लगती हैं, ट्रेंड आते हैं जाते हैं। कोई बात किसी ने कह दी, लोगों की जुबान पे रहती है 20 साल, 30 साल, 50 साल, 100 साल, हजारों बरस कोई चीज टिक जाए तो वो सनातन है। और जो सनातन है वो किसी देश, काल और परिस्थितियों में बदलता नहीं है। और जो बदलता नहीं है वही सत्य है। और हम सभी लोग सनातनी हैं, हम उस सनातन परंपरा के हिस्सा हैं जहां पर मे बी और माइट बी का कोई गुंजाइश नहीं होता। वो तटस्थ है हमारा विषय।